हेलो स्टूडेंट, मैं आपको इस वीडियो में सिंप्लीफिकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि अक्सर इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। और बहुत ही शानदार ट्रिक से बताने वाला हूँ। आप ऐसे क्वेश्चन को सेकंडों में बता सकते हैं। आपको ऐसे क्वेश्चन को करने में एक सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा स्टूडेंट, ठीक है। तो आइए चलिए देखते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन को क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। एक सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा स्टूडेंट, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो जब भी आपको इस तरह के क्वेश्चन आए कि रूट के अंदर वन की पावर थ्री, टू की पावर थ्री प्लस थ्री की पावर थ्री, ठीक है स्टूडेंट, लेकिन ये लेकिन आप ये चीज़ ध्यान रखें कि रूट के अंदर जो संख्या दिया हुआ है वन टू थ्री, ये क्रम में होना चाहिए, मतलब संख्या लगातार होना चाहिए, ठीक है। जब रूट के अंदर संख्या लगातार हो और पावर थ्री हो तो हम इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना स्टूडेंट, अगर आप इसको बेसिक मेथड से करते हैं, अगर आप इसको पूरा डिटेल में जाके करते हैं तो आप किस तरीके से करेंगे। जैसे वन की पावर थ्री निकालेंगे तो इसका वन होगा, टू की पावर थ्री करेंगे तो कितना एट हो जाएगा, थ्री की पावर थ्री को सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, तो थ्री की पावर थ्री हो गया ट्वेंटी सेवन, टू की पावर थ्री हो गया एट, तो ट्वेंटी सेवन और एट कितना हो गया स्टूडेंट थर्टी फाइव। और वन की पावर थ्री है तो वन का तो वन ही रहेगा, तो थर्टी फाइव और वन कितना हुआ थर्टी सिक्स, रूट के अंदर थर्टी सिक्स हो गया, तो थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट क्या होता है सिक्स, तब जाके आपका आंसर सिक्स आएगा। लेकिन आपको पूरा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट, मैं आपको ऐसे ट्रिक बताने वाला हूँ कि आप एक सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा आपको ऐसे सवाल को सॉल्व करने में। तो आइए चलिए देखते हैं वो ट्रिक क्या है। तो आपको क्या करना है स्टूडेंट कि जब भी इस तरह के सवाल आए तो आपको क्या करना है, जो ये पावर थ्री है तो ये ये थ्री को सब पूरे थ्री को ही आपको काट देना है, सारे ये थ्री को जो क्यूब है सारे क्यूब को आपको काट देना है और ये ये रूट को भी काट देना है, आपको कैंसिल कर देना है। पावर सारे पा, जितने भी पावर थ्री हैं सारे को कैंसिल कर देना है और रूट जो है रूट को भी कैंसिल कर देना है। तो अंदर क्या बचा स्टूडेंट, टू और प्लस वन थ्री और थ्री थ्री कितना हो गया सिक्स स्टूडेंट। यही इसका आंसर है स्टूडेंट, ठीक है। अगर अब मैं आपको बेसिक मेथड भी बता दूं कि बेसिक मेथड से आप कैसे करेंगे, ठीक है। जैसे ये रूट के अंदर है वन की पावर थ्री प्लस टू की पावर थ्री प्लस थ्री की पावर थ्री, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे स्टूडेंट तो वन की पावर थ्री तो क्या आएगा वन प्लस टू की पावर थ्री तो क्या इसको लिख सकते हैं एट, ठीक है स्टूडेंट। थ्री की पावर थ्री तो इसको क्या लिख सकते हैं ट्वेंटी सेवन। तो जब इसको अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा एट और नाइन एट प्लस वन नाइन और ट्वेंटी सेवन और नाइन कितना हो गया, थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स का स्क्वायर क्या रूट क्या होता है स्टूडेंट, थर्टी सिक्स होता है। तब जाके आप इसका आंसर इस तरीके से निकाल पाएंगे। जब आप इसको डिटेल में निकालेंगे, लेकिन आपको ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है, आपको मैंने ये ट्रिक बताया, आपको इस ट्रिक से निकालना है, ठीक है। अब आइए चलिए देखते हैं कि इस इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि रूट के अंदर वन की पावर थ्री है, टू की पावर थ्री है, थ्री की पावर थ्री है, फोर की पावर थ्री है। ये ट्रिक तभी काम करेगा स्टूडेंट जब रूट के अंदर संख्या लगातार हो, मतलब क्रम में हो। जैसे यहाँ पर वन टू थ्री फोर है, वन टू थ्री है, मतलब संख्या लगातार हो और पावर थ्री हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सारे क्यूब को काट देना है, सारे क्यूब को काट देना है, जितना भी पावर है पावर सारे पावर को काट देना है, ठीक है, पावर थ्री को। और फिर उसके बाद रूट को भी कैंसिल कर देना है। तो अंदर क्या बचा student, two one two three four. तो इसको जब ऐड करेंगे तो क्या होगा, फोर थ्री सेवन और सेवन है कितना आ गया ये, सेवन और टू कितना हो गया ये नाइन, आइए टेन, तो इसका टेन आंसर हो गया स्टूडेंट, ठीक है स्टूडेंट। ये ट्रिक है स्टूडेंट, बहुत ही शानदार ट्रिक है, आप इसको एक सेकंड में निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इसको अगर हम बेसिक मेथड से करेंगे तो आप इसको इस तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको इस तरीके से करना नहीं है स्टूडेंट, मैंने आपको ट्रिक बताया है, ठीक है। इस ट्रिक से आप एक सेकंड में बता सकते हैं कि इसके सवाल हम कैसे निकालेंगे, ठीक है स्टूडेंट।